तो गाइस अभी कुछ महीने पहले तक एक दो स्मार्टफोन ही लॉन्च हुए थे, लेकिन अभी एकदम से इतने सारे स्मार्टफोन लॉन्च हो चुके हैं और ये सारे स्मार्टफोन का प्राइस जो है वो ऑलमोस्ट सेम है। तो भाई कंफ्यूजन क्रिएट होना जो है बहुत नॉर्मल हो चुका है। लेकिन मैंने कुछ एनालिसिस करी है और उसके आधार पर मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि कौन सा स्मार्टफोन आपको परचेस करना चाहिए जो अभी रिसेंटली लॉन्च हुए है। लाइक दस से पंद्रह हज़ार रुपये और पंद्रह से बीस हज़ार रुपये में जो है अभी चार पाँच फ़ोन हमें देखने को मिल गए हैं। तो मैं आप लोगों को बिल्कुल ऑनेस्टली अपना ओपिनियन देने वाला हूँ कि कौन से स्मार्टफोन में ज़्यादा दम है। तो भाई अगर आप जो है स्मार्टफोन लेने का सोच रहे हैं अभी के पीरियड में, तो ये वीडियो आप लोग अच्छे से देख लो, आपका कंफ्यूजन जो है वो कहीं ना कहीं मैं दूर कर दूंगा। तो गाइस वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है गाइस, तो नीचे आपको सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसको प्रेस कर दो और नोटिफिकेशन का भी आइकन दिख रहा होगा उसको भी प्रेस कर दो, क्योंकि ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियो जो है वो मैं लेकर आता रहता हूं। तो पहले बात करते हैं दस से पंद्रह हजार रुपए में जो स्मार्टफोन लॉन्च हुए उनके बारे में। तो यहाँ पे हमें दो स्मार्टफोन देखने को मिल जाते हैं। पहला है Realme six जो लॉन्च हुआ है थर्टीन थाउजेंड रुपीज की प्राइस रेंज में, और जो दूसरा स्मार्टफोन है वो है Redmi की तरफ से Redmi Note nine Pro। Redmi Note को खत्म कर दिया, डायरेक्ट Pro को ही जो उन्होंने लॉन्च कर दिया है। तो गाइस कंपटीशन ही इतना ज्यादा है कि यार प्राइस जो है वो ज्यादा नहीं होना चाहिए, चाहे बराबर होना चाहिए या कम होना चाहिए, लेकिन ज्यादा नहीं होना चाहिए। तो क्योंकि Realme six का भी थर्टीन थाउजेंड प्राइस था, तो Redmi Note nine Pro का भी जो है थर्टीन थाउजेंड हमें प्राइस देखने को मिल जाता है। और इन स्मार्टफोन ब्रांड के बीच में जो भी कॉम्पिटिशन हो रहा है उसमें सबसे ज्यादा मजा जो है वो पब्लिक का है, कस्टमर्स का है, क्योंकि हमें बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में जो है फोन्स आज के टाइम पे मिल रहे हैं। तो अब इन दोनों ही फोन की अगर स्पेसिफिकेशन कंपेयर कर ले तो भाई Redmi Note nine Pro में आपको अड़तालीस मेगापिक्सल का जो है क्वाड कैमरा सेटअप मिल जाएगा, वहीं पे Realme six में आपको चौंसठ मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा मिल रहा है। लेकिन अभी जितनी भी इमेज सैंपल्स बाहर आई हैं उस हिसाब से भाई अड़तालीस मेगापिक्सल यानी Redmi Note nine Pro से जो इमेजेस ली है वो काफी ज्यादा अच्छी मिल रही है। वहीं अगर मैं बात करूं कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास या फिर प्रोटेक्शन के मामले में, तो आपको Redmi Note nine Pro में जो है कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास फाइव का जो है सपोर्ट मिल रहा है, लेकिन Realme six में कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास का जो है थ्री वाला वर्जन मिल रहा है, जो काफी ज्यादा कम है। तो इस चीज को आपको नोटिस कर लेना है। वहीं पे अगर मैं बात करूं बॉडी की, तो भाई Realme six जो है वो पूरी तरीके से प्लास्टिक मटेरियल में बना हुआ है। वहीं पे Redmi Note nine Pro जो है थोड़ा स्टाइलिश दिखता है, प्रीमियम दिखता है, क्योंकि इसकी जो बाउंड्री है वो एल्यूमिनियम टाइप की बनी हुई है और ग्लास बॉडी के साथ आता है। तो प्रीमियम लुकिंग में जो है obviously Redmi Note nine Pro जो है ज्यादा बेटर लग रहा है। अगर मैं बात करूं बैटरी लाइफ की, तो भाई यहाँ पे Redmi Note nine Pro में आपको five thousand thirty M H की बैटरी मिल जाती है, जो काफी ज्यादा बड़ी है। वहीं पे Realme six में आपको four thousand three hundred M H की बैटरी मिल जाती है, जो कम है as compare to Redmi Note nine Pro। लेकिन यहाँ पे एक जो ट्विस्ट है वो काफी ज्यादा बड़ा है, वो ये कि भाई Redmi Note nine Pro में आपको अठारह वॉट का फास्ट चार्जर मिल रहा है, वहीं पे Realme six में आपको तीस वॉट का फास्ट चार्जर मिल जाता है, जो Realme six को काफी जल्दी से चार्ज कर देगा। अगर मैं बात करूं डिस्प्ले की, जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है और सबसे बड़ा डिफरेंस इन दोनों ही फोन में लाता है, वो ये कि भाई Redmi Note nine Pro में आपको सिक्स पॉइंट फाइव सेवन इंच का फुल एच डी डिस्प्ले मिल रहा है, वहीं पे Realme six में आपको सिक्स पॉइंट फाइव इंच का फुल एच डी डिस्प्ले मिल रहा है। थोड़ा सा छोटा डिस्प्ले है, लेकिन Realme six में आपको नाइंटी हर्ट्ज का जो है रिफ्रेश रेट मिल जाता है, जो बहुत ही बड़ा डिफरेंस है गाइस। और मैंने नाइंटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट वाले डिस्प्ले यूज कर रखे हैं वन प्लस सेवन प्रो में, तो भाई बहुत ही ज्यादा डिफरेंस आपको उसमें मिलेगा। स्मूथनेस जो है स्क्रीन में आपको ज्यादा मिल जाएगी। तो Realme six जो है वो पूरी तरीके से आगे है डिस्प्ले के मामले में। और अगर बात करूं प्रोसेसर की तो भाई यहाँ पे भी हमें डिफरेंस देखने को मिल जाता है। तो Redmi Note nine Pro में आपको Snapdragon seven twenty G मिल जाता है और Realme six में आपको प्रोसेसर जो मिल रहा है वो है जी नाइन जीरो टी। ये हीलियो का प्रोसेसर है जो Redmi Note eight Pro में आपको देखने को मिला था। तो अगर मैं बात करूं प्रोसेसिंग के मामले में या फिर किसका कौन सा प्रोसेसर फास्ट है, तो गाइस जो G nine zero T processor है वो थोड़ा पुराना प्रोसेसर है और सेवन ट्वेंटी जी जो प्रोसेसर है वो अभी हाल फिलहाल में ही आया है, तो ऑब्वियसली सेवन ट्वेंटी जी जो है वो थोड़ा सा फास्ट आपको मिल जाता है। अब अगर इन दोनों ही स्मार्टफोन में अगर मुझे एक स्मार्टफोन पिक करना होता तो मैं पिक करता Realme six. उसका सबसे बड़ा रीजन ये है कि भाई उसमें आपको नाइंटी हर्ट्ज का डिस्प्ले मिल रहा है, जो आपको तेरह हज़ार रुपए में मिलना जो है मुश्किल है, कोई भी स्मार्टफोन ब्रांड नहीं दे रहा है। वहीं Realme six को पिक करने का जो एक और रीजन है वो है थर्टी what का फास्ट चार्जर, जो आपके फोन को एक घंटे में जो है पूरा चार्ज कर देगा। और वहां पे जो आपको मिल रहा है वो एटीन what का मिल रहा है, जो स्लो है, फास्ट है लेकिन इतना कोई ज्यादा फास्ट नहीं है। तो Realme six जो है बेस्ट ऑप्शन रहेगा अंडर फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज। तो अब अगर बात करें पंद्रह से बीस हजार रुपए में जो स्मार्टफोन लॉन्च हुए हैं उनमें से अगर किसी एक को पिक करना हो तो यहाँ पे हमें तीन ऑप्शन मिल जाते हैं, Realme six Pro, Redmi Note nine Pro Max और तीसरा ऑप्शन है Poco X two. इन तीनों की स्पेसिफिकेशन को कंपेयर करने से पहले ही मैं एक स्मार्टफोन को जो है एलिमिनेट कर देना चाहता हूं, वो है Realme six Pro, क्योंकि इसमें जो आपको स्पेसिफिकेशन मिल रही है वो ऑलमोस्ट जो है आपको जो तेरह हजार रुपए वाले Realme six में मिल रही है उसी तरीके से थोड़ी बहुत चेंजेस करके जो है इसको सेवनटीन थाउजेंड रुपीज में जो है Realme बेच रहा है। उसके साथ साथ इसमें कुछ ऐसी भी स्पेसिफिकेशन है जो आपको Redmi Note nine Pro में भी मिल रही है, तो इसलिए जो है इसको मैं इंक्लूड नहीं करूंगा। तो अब बचते हैं हमारे पास दो smartphone, Redmi Note nine Pro Max और दूसरा है Poco X two. अगर मैं कंपेयर करता हूं कैमरेज की तो guys Redmi Note nine Pro Max में आपको सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा मिल रहा है, वहीं Poco X two में भी आपको सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा मिल जाता है, लेकिन Poco X two में आपको सोनी का डेडिकेटेड एक I M X six eighty six वाला सेंसर मिल जाता है, जो एक अच्छा सेंसर है, नया सेंसर है जो आपको अच्छी इमेज क्वालिटी देगा। तो भाई यहाँ पे कैमरे के मामले में जो है वो Poco X two काफी ज्यादा आगे चल रहा है। आगे बात करें अगर प्रोसेसर की तो भाई Snapdragon seven twenty G processor जो है आपको Redmi Note nine Pro Max में देखने को मिल रहा है, वही प्रोसेसर आपको Redmi Note nine Pro में भी मिल रहा था। और अगर मैं बात करूं Poco X two की तो यहाँ पे आपको जो है Snapdragon seven thirty G देखने को मिल जाता है। तो गाइस यहाँ पे आपको कंफ्यूज नहीं होना है, सेवन ट्वेंटी जी जो है वो थोड़ा अच्छा प्रोसेसर है as compare to seven thirty, but यहाँ पे नंबर जो है थर्टी जो है ज़्यादा है, इस वजह से लोग कंफ्यूज हो रहे हैं कि भाई सेवन थर्टी ज़्यादा अच्छा होगा, लेकिन क्लियर कट ये है कि भाई सेवन ट्वेंटी जो है थोड़ा अच्छा प्रोसेसर है, आपको थोड़ी अच्छी जो है परफॉर्मेंस दे देगा, लेकिन ज़्यादा कोई डिफरेंस नहीं है। इन दोनों ही फोन के अगर डिस्प्ले के बारे में बात करूँ तो भाई यहाँ पे हमें सबसे बड़ा डिफरेंस देखने को मिल जाता है।
Redmi Note nine Pro Max में आपको six point six seven inch का सिक्सटी हर्ट्ज का फुल एच डी डिस्प्ले देखने को मिल रहा है। वहीं पे Poco X to में आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट वाला डिस्प्ले देखने को मिल जाता है, जो कि फुल एच डी के साथ आता है। दोनों ही स्मार्टफोन जो है एमोलेड डिस्प्ले को सपोर्ट नहीं करते हैं, एल सी डी पैनल के साथ आते हैं। अब अगर बैटरीज की बात करूँ तो भाई Note nine Pro Max में आपको five thousand twenty M H की बैटरी मिल जाती है और थर्टी थ्री what का आपको बॉक्स के अंदर ही फास्ट चार्जर मिल जाता है। वहीं पे Poco X to में आपको मिलता है four thousand five hundred M H की बैटरी और ट्वेंटी सेवन what का फास्ट चार्जर मिल जाता है। इतना कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है थर्टी थ्री what और ट्वेंटी सेवन what में। लाइक ट्वेंटी सेवन what का जो फास्ट चार्जर है वो Poco X to को जीरो से हंड्रेड परसेंट जो है एक घंटे लाइक टेन मिनट्स में चार्ज कर देता है। वहीं पे अगर मैं Redmi Note nine Pro Max की बात करूँ तो वो आपको सिक्सटी मिनट में चार्ज कर देता है। तो भाई दस मिनट का जो है फर्क हमें देखने को मिल जाता है। वहीं दोनों ही स्मार्टफोन में आपको साइड माउंटेड वाले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाते हैं। और अगर मैं बात करूँ एक मेजर अपग्रेड के बारे में जो आपको Redmi Note nine Pro में देखने को मिलता है, Poco X to में नहीं मिलता है, वो है भाई नेविगेशन सिस्टम। यस, आपको Redmi Note nine Pro Max में नेविक वाला जो है आपको नेविगेशन मिल जाता है जो इसरो के द्वारा बनाया गया है। और एक तरीके से हम सारे इंडियंस के लिए एक काफ़ी ज़्यादा प्राउड मोमेंट है, क्योंकि उस नेविगेशन के थ्रू आप जो है काफ़ी एक्यूरेट जी पी एस को यूज़ कर सकते हो। इवन आप सैटेलाइट को भी जो है पता लगा सकते हो कि कौन सी सैटेलाइट कहाँ पर है, और कई सारी अलग अलग कंट्रीज हैं उनकी भी सैटेलाइट को आप पता लगा सकते हो। अब अगर मैं अपना फाइनल कंक्लूजन दूं कि इन दोनों में से कौन सा आपको फ़ोन पिक करना चाहिए, तो गाइज इस चीज़ का मैं बेसब्री से इंतजार कर रहा था पूरी वीडियो में, क्योंकि मुझे ये चीज़ बोलनी थी, वो ये कि भाई बीस हज़ार रुपये की प्राइस रेंज में Poco X to से अच्छा फ़ोन तो जो है अभी अवेलेबल नहीं है। I know Redmi Note nine Pro एक नया फ़ोन है और अच्छी डिज़ाइन वगैरह आपको मिल जाती है, लेकिन जो स्पेसिफिकेशन ये दे रहा है इसमें जो आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिल रहा है वो काफ़ी ज़्यादा कमाल की बात है। लाइक आपको ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ में जो है कोई भी स्मार्टफोन नहीं दे रहा है। मेरे को इस फ़ोन को यूज़ करते हुए तीन हफ्ते से ज़्यादा हो चुके हैं और मैंने इसके ऊपर डेडिकेटेड एक रिव्यू वीडियो भी बनाया जिसमें मैंने ऑनेस्ट रिव्यू इसका दिया है। कुछ चीज़ें ऐसी भी है जो इसमें मुझे पसंद नहीं आई है, वो भी जो है सारी ऑलमोस्ट मैंने कवर करी है। और अगर आपको अभी भी कोई भी कंफ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट करके जो है पूछ सकते हैं, मैं वहाँ पे आपको हंड्रेड परसेंट रिप्लाई दूंगा। उसके साथ साथ अगर आप मुझे Instagram पे भी फॉलो करते हैं और वहाँ पे भी डी एम करते हैं तो मैं वहाँ पे भी जो है आपको रिप्लाई देने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and peace.